सुबह बखैर बच्चों, ये वीडियो Class 4 का है और इसमें हम लोग सबक नंबर तेरह पढ़ेंगे और सबक नंबर तेरह का नाम है Hawa Chali. Hawa Chali ये एक नज़्म है। नज़्म के ज़रिए बताया गया है कि हवा की क्या अहमियत है, वो नज़्म के ज़रिए शायर ने बयान किया। और इस नज़्म को लिखने वाले मौलवी इस्माइल मेरठवी हैं। इस नज़्म को लिखने वाले कौन हैं? मौलवी इस्माइल मेरठवी। ये <clears throat> Meerut मेरठी है ना। ये जो शायर हैं बहुत, ये इस नज़्म अपने नज़्म में हवा की अहमियत को बयान करते हैं। आइए जानते हैं। होने को आई सुबह तो ठंडी Hawa Chali, क्या धीमी धीमी चाल से ये खुश अदा चली। लहरा दिया है खेत को हिलती हैं बालियाँ, पौधे भी झूमते हैं लचकती हैं डालियाँ। फुलवारियों में ताज़ा शगुफे खिला चली, सोया हुआ था सब्ज़ उसे तो जगा चली। यानी शगुफे के मतलब फूल पौधे, ताज़ा फूल है ना, और सब्ज़ के मतलब हरियाली। सर सब्ज़ हो दरख्त ना बागों में तुझ बगैर, तेरे ही दम कदम से हैं भाई चमन के शेर। यानी हवा की ही दम से सारी चीज़ें जिंदा हैं, है ना। पेड़ पौधे, चिड़िया जितने भी हैं, हरियाली भी या चमन फूल खिलते हैं तो वो सब हवा के ज़रिए है। और शायर कहता है कि पड़ जाए इस जहां में तेरी अगर कमी, चौपाया कोई जिंदा बचे और न आदमी। मतलब अगर हवा न हो, न चले, हवा बंद हो जाए, कभी Hawa Chali ही नहीं तो क्या होगा? चौपाया यानी जानवर, जितने भी जानवर हैं, परिंदे हैं, इंसान, सारे के सारे नहीं रहेंगे, मर जाएंगे। चिड़ियों को ये उड़ान की ताकत कहाँ रहे, फिर काएँ काएँ हो न गुटगु न चह चहे। मतलब क्या कि अगर हवा नहीं रहे तो कैसे इंसान जिएगा, क्योंकि हवा के ज़रिए हमें बहुत सारी चीज़ें, ऑक्सीजन भी हवा के ज़रिए ही हमें मिलती है, हर चीज़। और हवा के बगैर हम लोग ज़िंदा रह भी नहीं सकते हैं। बंदों को चाहिए कि करे बंदगी अदा उसकी के जिसके हुक्म से चलती है ये सदा। मतलब हम लोग खुदा की बंदगी हम लोगों को करना चाहिए, क्योंकि खुदा के बगैर हम लोग ज़िंदा, खुदा के हुक्म के बगैर हम लोग ज़िंदा भी नहीं रह सकते। क्या खुदा के हुक्म के बगैर एक ज़र्रा भी नहीं हिल सकता। मतलब हवा भी चलती है तो खुदा के हुक्म से ही चलती है, और खुदा ने हमें ज़िंदा रखा है, इसलिए खुदा के शुक्र अदा हमें करनी चाहिए, खुदा की बंदगी करनी चाहिए, क्योंकि खुदा के बगैर एक ज़र्रा भी नहीं हिल सकता। खुदा चाहे तो हवा को बंद कर दे, चाहे तो वो चला दे, ये सब खुदा के कब्ज़े में, खुदा के इख्तियार में है, खुदा जो चाहे करे। तो बच्चों, हमें खुदा की बंदगी करनी चाहिए, उनके खुदा का शुक्र बजा लेना चाहिए।
इस सबक से हमें क्या समझ में आया कि हवा जो है वो हमारे लिए बहुत फ़ायदेमंद है, क्योंकि हवा के ज़रिए सारी चीज़ ज़िंदा है। पेड़ पौधे, परिंदे, है ना, खेत खलिहान, इंसान, जानवर, सब हवा के से ही ज़िंदा है, क्योंकि हवा से हमें बहुत सारी चीज़ें मिलती है। और ये हवा को किसने बनाया? खुदा ने। तो खुदा की हमें बंदगी भी करना चाहिए, है ना। तो बच्चों, मुझे उम्मीद है कि आप समझ गए होंगे और आपका सबक नंबर तेरह मुकम्मल होता है। शुक्रिया।